सुबह के झटपट जल्दी नाश्ता के लिए रेडी करें। आज ऐसा नाश्ता बनाएँगे जो आपके बच्चों को लंच में बहुत ही अच्छा लगेगा आपके बच्चों को और बहुत टेस्टी एकदम से टूट पड़ेंगे इस लंच में। तो गाइस बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है और बहुत हेल्दी नाश्ता है। तो चलिए गाइस करते हैं video start. Hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. तो चलिए गाइस आज आपके बच्चों के लिए टिफ़िन के लिए बहुत ही बेहतरीन, बहुत टेस्टी एकदम से नाश्ता बहुत झटपट वाला तैयार करते हैं। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। सो गाइस हमने एक परात ले ली है और यहाँ पे हम गेहूँ के आटे का नाश्ता बनाएँगे। तो चलिए गाइस मैं यहाँ पे आटा छान लूँगी एक परात में। तो जो हमने परात ली है ना, इसमें हम आटा छान लेंगे। तो यहाँ मैं छान लेती हूँ पहले। सो गाइज़ हमारा आटा छन चुका है। अब हम यहाँ डाल लेंगे एक चम्मच देसी घी। तो देसी घी डालने से बहुत हेल्दी नाश्ता बनेगा। तो आप देखते जाइए आगे क्या होता है। और यहाँ डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक, जैसा आप नमक खाते हो आप वैसा डाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने स्वाद अनुसार डाल दिया है नमक आटे में। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अपने हाथों की मदद से। तो पहले मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी नमक को और घी को और आटे को एकदम से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरीके से मिक्स कर लेते हैं हम इसको। अब यहाँ पे पानी डाल के अच्छे से हम आटे को गूँथ लेंगे। तो इसको जो एक डो बना लेंगे हम अच्छे से। तो चलिए गाइस मैं इसको अच्छे से आटा गूँथ लेती हूँ। सो गाइज़ ये देखिए मैं इस आटे को बहुत अच्छे से गूँथ रही हूँ और हमारा गूँथ के एकदम से तैयार हो गया। तो अब हम इसको रखेंगे साइड में। अब करेंगे स्टफिंग की तैयारी। तो यहाँ मैंने एक शिमला मिर्च और एक प्याज बारीक बारीक काट लिया है दोनों को। तो ये देखिए, और इसको हम अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और हमें गाइस ये नाश्ते के लिए बारीक ही बारीक काटना है, ज़्यादा मोटा नहीं काटना है। अब हम इसको मिक्स करके अब ले लेंगे हम एक क्यूब चीज़, और क्यूब चीज़ को हम अच्छे से कद्दूकस से ग्रेट कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने कद्दूकस भी ले लिया है, अब ग्रेट कर देते हैं। तो गाइज़ हमारी ये शिमला मिर्च और प्याज से तो हमारा हेल्दी नाश्ता बनेगा ही, लेकिन जो हमने जो जो चीज़ डाला है ना, ये बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है, क्योंकि बच्चे इस पर टूट पड़ेंगे नाश्ते पर खाने के लिए, क्योंकि जो चीज़ पड़ गया है ना, ये बच्चों को चीज़ बहुत पसंद आता है। तो चलिए गाइज़ हम इसको अच्छे से ग्रेट कर लेते हैं। सो गाइज़ यहाँ पे चीज़ ग्रेट कर लिया और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और हम यहाँ डालेंगे मसाले। तो चलिए गाइज़ यहाँ पे मैं स्वाद अनुसार डाल दूँगी नमक। तो जैसा आप खाते हो तो वैसा डाल सकते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रखना, वो जो नमक होगा वो कम ही डालना है इसमें, क्योंकि हमने उसमें डाल दिया है आटे में। और यहाँ ले लेंगे एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर और एक पिंच करके ले लूँगी मैं लाल मिर्ची पाउडर। मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, क्योंकि यहाँ बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च हम कम ही डालेंगे। और यहाँ डाल देंगे हम pizza ऑर्गेनो, क्योंकि pizza ऑर्गेनो से बहुत अच्छा टेस्ट आया था, फ्लेवर एकदम मस्त आता है और बच्चे भी टूट पड़ते हैं। अब ले लेंगे हम चिली फ्लेक, और चिली फ्लेक भी डाल देंगे। अगर आपके पास कुटी हुई मिर्च हो तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। तो मेरे पास चिली फ्लेक है तो मैंने ये डाल दिया है। अब इसको अच्छे से हम हाथों से मिक्स कर लेंगे। तो सारी स्टफिंग को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से।
और मिक्स करने के बाद गाइस हमारी ये चीज़ मिक्स हो चुकी है, स्टफिंग बहुत अच्छे से। तो चलिए अब हम इसको साइड में रखेंगे। अब चलते हैं हम आटे की तरफ। सो गाइज़ ये देखिए हमारा आटा एकदम से रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम इसको साइड में रखेंगे। अब इसमें से हम थोड़ी सी लोई तोड़ लेंगे। तो ये देखिए हमने इतनी बड़ी लोई ले ली है। और लोई ना तो कम लेनी है और ना ज़्यादा लेनी है, मीडियम साइज़ की लेनी है। तो यहाँ पर मैंने लोई ले ली है। अब इसमें सूखा आटा लगा लेंगे और इसको बेलन से अच्छे से बेल लेंगे। तो ये देखिए गाइज़ इस तरीके से हमें बेलना है इसको। ये देखिए तो इस तरह आप शेप अपने हिसाब से दे सकते हैं, जैसा भी आप शेप का बनाना चाहें। तो चलिए मैं पहले इसको अच्छे से बड़ा कर लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से, और ध्यान से देखना गाइस, इस तरीके से ही आपको बनाना है। तो यहाँ पे जो स्टफिंग थी ना वो मैं इसमें डाल दूँगी। तो ये देखिए स्टफिंग हमने डाल दी है, इसमें थोड़ा और डाल देंगे और इसको अच्छे से दबाते जाना है। तो ये देखिए इसको इस तरीके से अच्छे से हमें इसको फैला देना है। और फैलाने के बाद गाइस हम इसको देखिए, मैं इसको इस तरीके से मोड़ूँगी। ये देखिए इस तरीके से। अगर आप गोल शेप में बनाने चाहें तो आप गोल शेप में भी बना सकते हैं, ट्रायंगल शेप में चाहें तो ट्रायंगल में भी बना सकते हैं। तो ये देखिए मैं स्क्वायर शेप में बना रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए तो इस तरीके से हमें चारों तरफ से अच्छे से फोल्ड कर देना है। और ये देखिए इस तरीके से हमारा ये स्क्वायर बन गया है। ये देखिए इस तरीके से तो बहुत अच्छे से हमारी ये बन चुका है। अब हम इसको आटा लेंगे इसमें सूखा वाला और तब इसको बेलेंगे, तभी अच्छे से बेलेगा ये। तो ये देखिए इसको इस तरीके से दबा देंगे ताकि जो हमारे प्याज और शिमला मिर्च है ना वो निकले ना। तो ये देखिए बहुत आराम आराम से बेलन को हमें दबाते हुए इसको बेलना है, ज़्यादा तेज़ी से हम नहीं बेलना, नहीं तो हमारा ये आटे जो भी है ना फट जाएगा। सो गाइज ये हमारा पराठा ही बन गया है। तो इसको हम कहेंगे pizza paratha. तो अभी आगे और देखना कि किस तरीके से हम बनाने जा रहे हैं, अभी पूरा नहीं बना है। तो ये देखिए मैं इसको इस तरीके से बेल दूंगी। तो ये देखिए कितने अच्छे से ये अच्छे से बेल चुका है। ये देखिए, और इसको हाथ की मदद से अच्छे से बढ़ा देंगे। चलिए गाइस अब चलते हैं हम गैस की तरफ। सो गाइस गैस पे हमने तवा रख दिया है और ये देखिए तवा मैंने थोड़ा भारी वाला रखा है, तो मैंने फ्लेम ऑन कर दिया है। तो चलिए पहले इसको थोड़ा सा हम गर्म होने देते हैं। सो गाइस ये देखिए तवा हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है और यहाँ पे मैं डाल दूंगी आधी चम्मच देसी घी। और देसी घी डालने के बाद इसको स्पैचुला से अच्छे से फैला देंगे घी को। ये देखिए इस तरीके से। तो ये सारा हम घी अच्छे से फैला दिया है हमने। घी अच्छे से फैल चुका है। तो अब हमने ये पराठा ले लिया है और इसके ऊपर हमने डाल दिया है। तो ये देखिए अब इसको हम स्लो फ्लेम पे ही सेकेंगे इस पराठे को हम। तो हाई फ्लेम बिल्कुल भी नहीं करना है। तो चलिए गाइस इसको लो फ्लेम पे अच्छे से नीचे से सिकने देते हैं। सो गाइस नीचे से सिक चुका है। तो अब हम यहाँ पे ऊपर की साइड में भी घी डाल देंगे इसमें एक चम्मच, और इसको अच्छे से स्पैचुला से अच्छे से इसको फैला देंगे चारों तरफ पराठे पे। तो और इसको अच्छे से हम पराठे को पलट देंगे। तो ये देखिए हमारा पराठा बहुत अच्छे से नीचे से सिक चुका है। तो ये देखिए मैं इसको पलटती हूँ। तो ये देखिए गाइस कितने अच्छे से हमारा पराठा सिक चुका है और कितना देखने में बहुत यमी, बहुत टेस्टी बना है। तो देखिए भी आगे देखती जाइए कितना अच्छा हमारा ये pizza paratha बनने वाला है। तो चलिए इसको नीचे से भी अच्छे से सेक लेंगे। सो गाइज यहाँ पे नीचे से आधा सिका हुआ है। तो अभी हम एक काम और करेंगे। अब हम ले लेंगे फिर से एक और क्यूब चीज़ और इसके ऊपर हम अच्छे से ग्रेट कर देंगे। तो चलिए मैं इसको अच्छे से ग्रेट कर देती हूँ। ये देखिए तो चारों तरफ से इसको फैलाते हुए हम अच्छे से इसको ग्रेट कर देंगे। सो गाइज़ हम यहाँ पे जो हमने क्यूब चीज़ लिया था वो इसलिए लिया था कि यहाँ पे बच्चों के लिए और मज़ा आ जाए खाने में और यहाँ पे बहुत अच्छे से चीज़ी हो जाए, बहुत यम्मी लगने वाला है बच्चों को। तो इसलिए हमने एक और चीज़ लिया और इसके ऊपर ग्रेट कर दिया। तो चलिए अभी हम इसको पूरा अच्छे से ग्रेट कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारा अच्छे से ग्रेट हो चुका है और इसको तो गाइज़ मेरा ये बीच बीच में अच्छे से ग्रेट हो गया है तो इसको हाथों से ही मैं इसको फैला दूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से मैं इसको फैला दूँगी, ये देखिए इस तरीके से। तो यहाँ डाल इसको फैलाने के बाद गाइज़ यहाँ पे हम ऐड करेंगे नमक भी, क्योंकि ऊपर से तो नमक नहीं था ना, तो इस चीज़ में हम थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। तो बहुत ही थोड़ा करना है हमें ऐड नमक, ज़्यादा नहीं करना है। तो क्योंकि हमारे पराठे में भी नमक है तो यहाँ पे बहुत एक चुटकी ले लिया है नमक और इसमें अच्छे से हमने स्प्रिंकल कर दिया है नमक को। अब यहाँ ले लेंगे हम चिली फ्लेक, तो चिली फ्लेक भी डाल देंगे थोड़ा सा, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो यहाँ चिली फ्लेक भी स्प्रिंकल कर देंगे। तो ये देखिए चिली फ्लेक स्प्रिंकल कर दिया। तो अब हम यहाँ ले लेंगे ऑरिगेनो, तो ऑरिगेनो डाल देंगे तो पूरा pizza का टेस्ट आ जाएगा। तो यहाँ पे ऑरिगेनो भी ले लिया और इसको अच्छे से हमने स्प्रिंकल कर दिया है। तो गाइज़ अब हमने pizza ऑरिगेनो सब चीज़ डाल दिया है। तो ये देखिए मैं थोड़ा सा इसको स्पैचुला से ऐसे कर दूंगी ताकि नीचे से जले ना, क्योंकि हमने लो फ्लेम पे कर रखा है हमने गैस को भी। तो गाइज़ अब हम यहाँ ले लेंगे एक प्लेट और प्लेट से इसको ढक दूंगी ताकि जो हमारा ये चीज़ है ना वो अच्छे से पूरी तरह से मेल्ट हो जाए, क्योंकि ये धीरे धीरे तो मेल्ट हो ही रहा है, वो पूरी तरह से मेल्ट हो जाए। तो यहाँ पे मैंने प्लेट ले ली है तवे की साइज़ की और इस पर मैंने अच्छे से ढक दी है। चलिए गाइज़ एक मिनट के लिए इसको अच्छे से ढक देते हैं। सो गाइज़ एक मिनट हो चुकी है, अभी मैं चिमटा से उठाती हूँ ये प्लेट। तो ये गाइज़ देखिए कितना चीज़ी बनाया हमारा ये paratha pizza, बहुत यमी लग रहा है देखने में। बच्चे तो सच बता रही हूँ आपके टूटने वाले हैं इस पर, सच बता रही हूँ बहुत यमी बहुत टेस्टी लग रहा है। तो ज़रूर अपने बच्चों को बना के खिला खिलाइएगा। तो यहाँ पे मैं एक प्लेट ले लूँगी और प्लेट से स्पैचुला से इसको डाल दूँगी प्लेट में। तो ये देखिए कितना यमी कितना टेस्टी लग रहा है। तो आपके बच्चे तो बच्चे, बड़ों के भी जीभ पे पानी आने वाला है इस पराठे को देख के। तो चलिए गाइज अब हम इसको pizza कटर से इसकी अच्छे से हम कटिंग कर लेंगे। तो गाइज़ ये देखिए पास से भी मैं आपको दिखा देती हूँ कितना अच्छे से चीज़ी बना है हमारा paratha pizza, बहुत यमी बना है। और आपको नीचे से भी ये देखिए नीचे से भी दिखा दिया है, बिल्कुल भी नीचे से बिल्कुल नहीं जला है और बहुत अच्छे से क्रंची हो चुका है हमारा पराठा, बहुत टेस्टी लग रहा है देखने में। अब हम ले लेंगे pizza कटर और इसके पीसेस काट लेंगे। तो पीसेस आप अपने हिसाब से काट सकते हैं। तो मैं इसके चार पीस कर लूँगी। तो इस तरीके से हम चार पीस कर लेंगे इनको।
और बच्चों की हम इस टिफ़िन में सर्व करेंगे ना, सच बता रही हूँ गाइस, बहुत ही यम्मी लगेगा, बहुत टेस्टी लगेगा। अभी मैं आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ, बहुत क्रंची हो गया है, खाने में बहुत मज़ा आने वाला है बच्चों को। ये देखिए, तो ये हमारे चार पीसेस अच्छे से हो चुके हैं, ये देखिए। तो चलिए गाइज़, अब हम करेंगे इनको सर्विंग। तो हम अपने बच्चे के टिफ़िन में लंच में पैक करने वाले हैं, तो चलिए हम लंच में पैक कर लेते हैं। सो गाइज़, ये देखिए लंच ले लिया है और यहाँ मैंने टिश्यू पेपर लिया है। तो मैं अपने बच्चे के टिफ़िन में टिश्यू पेपर ही डालती हूँ, मैं पेपर फॉइल नहीं डालती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैं एक एक पीस उठाऊंगी और लंच में इसको अच्छे से डाल दूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से हमें लंच में रखने हैं, जो बच्चे को देखने में भी बहुत अच्छा लगे और खाने में भी एकदम मज़ा आ जाए। तो ये देखिए एक एक पीस करके हम इसमें अच्छे से डाल देंगे। तो ये देखिए गाइज़, हमारे अच्छे से चारों पीस हमने इसमें डाल दिए हैं, अच्छे से सर्व कर लिए हैं। तो गाइज़ pizza के साथ हमें pizza paratha के साथ तो कुछ चाहिए। तो यहाँ मैंने एक छोटी सी डिब्बी है, तो इसमें मैंने डाल दी है सॉस, टमाटो केचप डाल दी है। तो इससे खाने में एकदम से मज़ा आने वाला है बच्चों को, एकदम से खुश हो जाएंगे आपके बच्चे, सच बता रही हूँ। और गाइज़ आपसे बार बार मांगेंगे खाने के लिए। तो चलिए गाइज़ अब हम इसको पैक कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं इसका ले लूँगी ढक्कन और इसको अच्छे से हम पैक कर देते हैं और बच्चों को देके एकदम से रेडी कर देते हैं। तो हमारे बच्चे बहुत अच्छे से खुश हो जाएंगे। सो गाइज़ ये भागम भाग की सुबह का नाश्ता कैसा लगा आपको? और बच्चे के लंच में बना के सच बता रही हूँ गाइज़, बच्चे तो आपके खुश होने वाले हैं, तो खुश तो हो ही जाएंगे जब इतना अच्छा नाश्ता मिलेगा बच्चों को सुबह सुबह के लंच में। तो प्लीज़ गाइज़ एक बार मेरे कहने से ये वाला नाश्ता बना के अपने बच्चों के टिफ़िन में ज़रूर देना pizza paratha. तो बच्चे आपके सच बताने पढ़ाई में भी उनका बहुत ज़्यादा मन लगने वाला है। तो गाइज़ आज का हमारा ये नाश्ता कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ गाइज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, भर भर के लाइक कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके बच्चों को पसंद आया है ये नाश्ता या नहीं। और गाइज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी सीख सकें अपने बच्चों के लिए टिफ़िन में ये बनाना pizza paratha. तो गाइज़ फुल वॉच करने के लिए video thank you so much, ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखें। तो गाइज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ना करना भूलना। तो मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.